Pregnancy महिलाओं के जीवन का बहुत ही महत्वपूर्ण क्षण। तो इस क्षण में एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होती है। तो ऐसा होता है कि कभी-कभी कुछ जानकारियाँ खुद को भी होनी चाहिए, बहुत ज़रूरी है। तो इन्हीं जानकारियों को आप तक पहुंचाने के लिए मैं सुमन जायसवाल एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज का ये वीडियो पूरी तरह से pregnant महिलाओं के लिए है। तो ये वीडियो में मैं उनको ये बताने वाली हूँ कि आखिर कौन-कौन सी दवाइयाँ हैं जो आपको pregnancy के दौरान नहीं लेनी चाहिए। तो ये थोड़ी सी जानकारी अगर आप रखेंगे तो थोड़ा सा सेल्फ अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है। इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने ये आज का पूरा वीडियो आपके लिए बनाया है। वीडियो में आप अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को मैं शुरू करती हूँ। तो कौन-कौन सी दवा pregnancy के दौरान नहीं लेनी है, उसमें सबसे पहली जो है वो क्लोरैम्फेनिकॉल है। तो क्लोरैम्फेनिकॉल क्लास की ड्रग जो है ये आप महिलाओं जो pregnant लेडीज़ हैं क्लोरैम्फेनिकॉल, उनको pregnancy के दौरान नहीं लेनी है। क्यों नहीं लेनी है? क्योंकि ये बच्चे में क्या करता है, किसी भी प्रकार का ब्लड से संबंधित डिसऑर्डर कॉज कर सकता है या फिर ग्रे बेबी सिंड्रोम कॉज कर सकता है, जिसमें बच्चे का शरीर ग्रे कलर का या पूरा नीले कलर का हो सकता है। इस पर मैंने एक पूरा वीडियो बना के रखा है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं अधिक जानकारी के लिए। फिर अब जो अगली क्लास की ड्रग है वो है सिप्रोफ्लॉक्सासिन और लीवोफ्लॉक्सासिन। ये दवाइयाँ आप जब भी दवाइयाँ लें उसका नाम पढ़ें, और अगर वो सिप्रोफ्लॉक्सासिन या लीवोफ्लॉक्सासिन ये फ्लोरोक्विनोलोन्स क्लास की ड्रग है, अगर ये उसमें है तो आप बिल्कुल ना लें। क्या हो सकता है इससे? इससे बच्चे की जो मांसपेशियां हैं वो डेवलप नहीं होंगी, बच्चे का जो स्केलेटल सिस्टम है, ढांचा जो शरीर का है वो डेवलप नहीं होगा, दिक्कत होगी उसमें, और आपको भी दिक्कत हो सकती है। आपको देखिए जो pregnant लेडीज़ हैं उनके जॉइंट्स में पेन हो सकता है या फिर कोई ऐसी नर्व डैमेज हो सकती है जिससे बहुत भारी नुकसान हो सकता है, कोई नस का भी नस डैमेज हो सकती है। तो ये दवाइयाँ आपको नहीं लेनी है। आगे बताने से पहले बता देती हूँ, कमेंट सेक्शन मेरा ओपन है। अगर कोई भी आपको सजेशन है, सुझाव है, कोई प्रॉब्लम है जो आप चाहते हैं मैं डिस्कस करूँ तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके आप बता सकते हैं। फिर जो है प्राइमाक्वीन, देखिए इसको वैसे तो मलेरिया को ठीक करने के लिए ये दवाई दी जाती है प्राइमाक्वीन, लेकिन अगर pregnant हैं तो कृपया करके ना लें। पहले लोग ले लेते थे लेकिन अभी आप ना लें, क्योंकि इससे क्या हो सकता है, बच्चे का जो ब्लड सेल है आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, ये डैमेज हो सकता है। ठीक है, तो ये आपको नहीं लेनी है। अब जो अगली ड्रग है वो है सल्फोनामाइड। अगर pregnant हैं और अगर आप सल्फोनामाइड खुद से लेने जा रहे हैं, एंटीबायोटिक क्लास है भाई, खुद से लेने जा रहे हैं तो कतई ना लें, क्योंकि ये मिसकैरेज भी कर सकता है और साथ ही साथ बच्चे में जो नया, जो बच्चे पैदा हो चुके हैं उनमें जॉइंटिस भी यानी पीलिया भी हो सकता है, तो ये ड्रग आप ना लें। दोस्तों आगे बता देती हूँ, यूट्यूब पे हमारा एक और चैनल है tendirectionsnews के नाम से, तो प्लीज डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक शेयर कर रही हूँ, आप वहाँ से उस चैनल पे विजिट करके हमारे दूसरे चैनल को भी ज़रूर ही सब्सक्राइब कीजिएगा। अगली जो ड्रग है वो है ट्राईमेथोप्रिम। तो ये क्या कर सकता है, बच्चे में न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट कॉज कर सकता है, जिसकी वजह से बच्चे का जो मस्तिष्क है वो विकसित नहीं होता है, ठीक है। तो ये दवा भी आपको नहीं लेनी है। फिर अगली है कोडीन। देखिए कोडीन वगैरह जनरली लोग प्रिस्क्राइब कर देते हैं दर्द वगैरह कम करने के लिए, तो इस दवा को भी आपको नहीं लेना है कोडीन, क्योंकि इसमें क्या हो सकता है, कोडीन लेंगी तो आप, लेकिन जो बच्चा पैदा होगा उसमें विड्रॉल सिम्टम्स आ सकते हैं। विड्रॉल सिम्टम्स मतलब कि लत हो जाती है, नशे की लत जिसको कहते हैं, बिना उसको दिए बच्चा शांत नहीं होगा, कंटिन्यू रो सकता है, कुछ हरकत भी गलत कर सकता है, बाल नोचना, ये सारी चीज़ें विड्रॉल सिम्टम, जैसे किसी नशेड़ी से नशा छीन लीजिए जो वो हरकतें करता है, तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। फिर आइब्यूप्रोफेन, जिसके जैसे कि एडविल या मोट्रिन, अगर आप आइब्यूप्रोफेन लेने जा रही हैं तो कतई ना लें, और ख़ास तौर से अगर आप pregnancy के थर्ड ट्राइमेस्टर हैं तो बिल्कुल अवॉइड कीजिए। थोड़ा बहुत फर्स्ट ट्राइमेस्टर में लिया जा सकता है, लेकिन जहाँ तक हो बिल्कुल अवॉइड कर दीजिए। ये पेन किलर आपको नहीं लेनी है। इससे क्या हो सकता है कि जो लेबर पेन है वो आपको देरी से होगा या ना भी हो, हो सकता है बहुत लेट से हो, लेबर पेन लेट से होगा, और क्या मिसकैरेज की संभावना हो सकती है। फिर जो बच्चे की आंत के आसपास की जो लाइनिंग है वो डैमेज हो सकती है, और साथ ही साथ आपका जो एमनियोटिक फ्लूइड है जिसमें बच्चा रहता है उसका लेवल भी कम हो जाएगा, और उसके साथ ही साथ बच्चे का जो मस्तिष्क है वो भी डैमेज हो सकता है, और बच्चे में विटामिन के का लेवल पूरी तरह से कम हो सकता है, और आप में भी के का लेवल कम हो सकता है, pregnant महिलाओं में भी। तो ये दवा आपको नहीं लेनी है आइबुप्रोफेन, ठीक है। फिर वॉरफेरिन, देखिए वॉरफेरिन या फिर काउमेडिन, ये दवा आप बिल्कुल भी ना लें। ये बच्चे में क्या कर सकता है, उनके पैर टेढ़े हो सकते हैं किसी भी तरह से, उनमें कोई भी डिफेक्ट आ सकता है बच्चों के में, तो इस दवा को आपको नहीं लेना है, क्योंकि ये दवा जो वॉरफेरिन होती है ये रक्त को पतला करती है, खून को पतला करने के लिए दिया जाता है, तो वॉरफेरिन आपको नहीं लेना है, ठीक है। फिर जो है क्लोनाज़ेपम या क्लोनापिन, क्लोनाज़ेपम क्यों नहीं, देखिए ये क्या करता है, जैसे कि एंजाइटी है कुछ लोगों को, घबराहट ज़्यादा होती है, कुछ लोगों को अटैक आते हैं, एंजाइटी अटैक डर के मारे वजह से, किसी भी वजह से सीजर्स दौरे पड़ रहे हैं, तो ये कंडीशन है तो भी आपको ये दवा नहीं लेनी है, क्योंकि ये क्या कर सकता है कि बच्चे में विड्रॉल सिम्टम्स पैदा हो सकते हैं, ठीक है। फिर जो अगली दवा है लोराज़ेपाम या एटिवैन, ये क्या करना है कि ये भी जो है कि बच-, जो मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर होता है उसको सही करने के लिए ये दवा का इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर pregnant हैं आप तो इस दवा का इस्तेमाल पूरी तरह से बंद कर दें, बिना डॉक्टर के सलाह के कुछ भी ना करें और ये दवा बिल्कुल भी मत लें, क्योंकि ये भी बच्चे में पैदा होने के बाद उसमें बर्थ क्या कर सकता है, विड्रॉल सिम्टम्स आ सकते हैं। बिना इसके मन नहीं लगेगा, बिना इसके बच्चा कोई काम नहीं करेगा, बिना इसके बच्चा रोता रह जाएगा। तो ये सारे कुछ विड्रॉल सिम्टम्स हैं। तो दोस्तों ये आज का मेरा पूरा वीडियो था।